नारायण नारायण। हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को और बेल आइकन पर क्लिक करें। नारायण नारायण।
नारायण नारायण का उद्घोष जहाँ, राम राम मधुर धुन वहाँ।
आगे लिखते हैं माधव कि भगवान बुद्ध भी कहते हैं कि नकारात्मक ऊर्जा यानी निगेटिव एनर्जी को निगेटिव विचारों से हटाया नहीं जा सकता। अच्छे विचार, अच्छे कार्य अच्छे नतीजे ही देते हैं। गलत विचार, गलत कार्य गलत नतीजे ही देते हैं। तो आओ देखते हैं क्या हुआ मिस्टर के एस राजू के साथ। इसमें जो विशेषकर क्रोध, ईर्ष्या, द्वेष, अहंकार, ये जो नकारात्मक ऊर्जा हमारे भीतर निहित है, इसमें सबसे नुकीली जो ऊर्जा है वो ईर्ष्या, द्वेष, अहंकार है। ये आपकी ऑरा को तार तार कर देती है। क्या कर देती है? बियॉन्ड रिपेयर, जिसकी रिपेयरिंग भी नहीं हो सकती है। ईर्ष्या, द्वेष, अहंकार, ये ऐसी चीजें हैं। अब आइए देखते हैं, रेड पेन भी देना, ग्रीन पेन भी देना। ये मिस्टर के एस राजू, देखिए जरा सा। हाँ, जब तक इनके मन में इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन था सामने वाले व्यक्ति के प्रति, यहाँ पर जब वो चलता है फ्रस्ट्रेशन, इसकी तरंगें हमारे शरीर में प्रवाहित होती हैं, क्योंकि ये न, बटन प्रेस हो जाता है। देखा ना आपने, दो बटन है, ऑटोमेटिक प्रेस होता है। शरीर में नकारात्मक तरंगें गई, शरीर को अस्वस्थ किया, शरीर के बाहर निकली, आपकी ऑरा को तार तार कर देती है। ये एफर्ट डाल रहे थे, इनका काम नहीं हो रहा था, है ना। और इसके बाद इन्होंने क्या किया सेकंड का, कि जब यहाँ से उनके लिए प्रेम भेजना, आदर भेजना, उनके समृद्धि के लिए प्रार्थना करनी शुरू की, ये सकारात्मक तरंगें इनके शरीर में प्रवाहित होने लगी। उन्होंने कहा ना कि धीरे धीरे मेरे भीतर का फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन कम होता जा रहा था, जो जो मैं प्रार्थना करता जा रहा था। ये सकारात्मक तरंगें प्रवाहित, ये शरीर से निकली, ऑरा मजबूत, और झट उस अमाउंट को अपनी ओर आकर्षित कर लिया, इनका केस सॉल्व हो गया। समझा है ना? हाँ, इसको रब कर दो इतना।
दो केस डिस्कस करना चाहेंगे जो रिसेंटली घटित हुए हैं। रिसेंटली नहीं, टाइम हो गया उसको। इन तरंगों की भाषा। ये बहू हमारे पास आई, ये टीचर है बहू रानी, और इसकी जवान होती बेटी, ग्यारह साल, ग्यारह बारह साल की बेटी, ये हमसे मिलने के लिए आई कि ये मेरी बेटी जो है दिनों दिन उदंड होती जा रही है, लापरवाह होती जा रही है, और मैं चाहती हूँ कि सिंसियर रिस्पॉन्सिबल बने। मैं टीचर हूँ, मैं बाहर पढ़ाती हूँ, कम से कम मेरी बेटी तो सही लाइन पर रहे। पर डे बाय डे ये जो है उदंड लापरवाह होती जा रही है। सिंसियर रिस्पॉन्सिबल, इस ये इन शब्दों से इसका कोई नाता नहीं है, और बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करती है। हम किस तरह से प्रार्थना करें कि ये सिंसियर रिस्पॉन्सिबल बने? ये प्रश्न उसने उसने हमसे पूछा। हमने उनसे पूछा बहू से, घर में कौन-कौन है? उनका कहना था कि घर में मेरी सासू माँ है, और कौन है? और कोई नहीं, मेरा परिवार, हस्बैंड वाइफ, एक बेटी, सासू माँ। हमने पूछा सासू माँ से तुम्हारे रिलेशन कैसे हैं? बोला उसको देख के ही मुझे इरिटेशन होती है। झट ये उत्तर था उनको कि उनको देखकर ही मुझे इरिटेशन होती है। मैंने कहा जो तुमको उनको देखकर इरिटेशन होती है, देखिएगा जरा सा समझिएगा इस बात को, ये तरंगे शरीर में जाती है और ये पूरी ऑरा में फैलती है। ये ऑरा इनकी नकारात्मक ऊर्जा से भर उठती है और इसके छींटे हमने कहा तुम्हारी बेटी पर जा रहे हैं। नकारात्मक ऊर्जा के छींटे तुम्हारी बेटी पर जा रहे हैं और वो डे बाय डे उदंड होती जा रही है। अब इसे ठीक करने का उपाय क्या? हमने कहा तुम्हारे भीतर जो इरिटेशन पैदा होता है सासू माँ के प्रति, यहाँ आपको आदर भाव भेजना होगा, प्रेम आदर भाव देना होगा यदि बेटी को सही करना है तो, अन्यथा उसकी उदंडता डे बाय डे बढ़ती चली जाएगी और आपको केयर भी करनी होगी। तो जैसे बताया, इनको बताया गया था कि सुबह उठते से जो ही नींद खुली, या लेटे लेटे भी करेंगे तो चलेगा, या मेंटल स्क्रीन पर सासू माँ को देखा, I love you, I like you, I respect you, Narayan bless you with health, wealth and prosperity. Seven times बोलना है।
एक मिनट के भीतर कवर होता है। उनका कहा था कि बिस्तर पर जो ही नींद खुली तुरंत ये एक मिनट की साइकिल आपको करनी है, सेवन टाइम आपको बोलना है I Love you. किस किससे देखना है मेंटल स्क्रीन पर? सासू माँ को देखा, I love you, I like you, I respect you, Narayan bless you, with सम सुख शांति समृद्धि, with love respect faith care. और रात को सोते वक्त भी सात बार आपको बोलना है। अब देखिए नतीजा, इरिटेशन सासू माँ के प्रति कम होता चला गया, जब रोज पॉजिटिव वाइब्रेशन जाते जा रहे थे। नतीजा ये बच्ची जो है सिंसियर रिस्पॉन्सिबल ऑटोमेटिक बनती चली गई, क्योंकि इसकी ऑरा में जब पॉजिटिविटी आती चली गई, छींटे पॉजिटिव पड़ते चले गए और ये सही होती चली गई। अब ये जो टीचर है ये पहले घर में ट्यूशन्स लेती थी, अब इसने भाड़े की जगह ली और वहाँ बच्चों को क्लासेस टाइप चलाने लगी। जब जगह ली, बच्चों का एडमिशन करवाया, हमारे पास आशीर्वाद लेने के लिए आई थी कि मुझे आशीर्वाद दीजिए कि मेरा क्लासेस जो मैं कंडक्ट कर रही हूँ वो सही तरह से चले, मेरे बरकत हो, बढ़ोतरी हो। हमने उनसे एक ही बात कही कि जो जो अतिरिक्त बच्चे तुम्हारी क्लासेस में पढ़ेंगे इनके प्रति आपको पूरी जिम्मेदारी रखनी है, इनको बहुत अच्छे से पढ़ाना है। यदि इनके प्रति आपने लापरवाही बरती तो इस लापरवाही का असर इन पर जो होगा वो ठीक है, पर ये तुम्हारी बेटी लापरवाह होती चली जाएगी और जितना मन से इनको पढ़ाओगे यहाँ नतीजा तुम्हें मिलता चला जाएगा। बोला मुझे तो अपनी क्लासेस अभी गुडविल तैयार करनी है, मेहनत करनी है, मैं मेहनत करूँगी सही, क्योंकि बाहर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। मेहनत करनी शुरू की और यहाँ पर इस बार इसकी बेटी क्लास में टॉप करी है। यहाँ दिया यहाँ मिला। आप समझ रहे हैं बातों को? ये रब कर दो जरा सा कि कब आपकी नकारात्मक ऊर्जा कहाँ जाकर कार्य करती है हम जज भी नहीं कर पाते हैं। अब देखिए आपको आश्चर्य होगा, एक महिला तीस साल की अंदाजन मिलने आई, उसका चार साल का बेटा बटका बोड़ना, जरा सा कोई छेड़ दे उसको झट काट देता था, घर में भी बाहर भी। स्कूल में उसने दो बार दूसरे बच्चों को काटा, टीचर ने माफ कर दिया था, पर तीसरी बार अब की बार जो काटा थोड़ा सा खून आ गया था। तो प्रिंसिपल का फ़ोन इसकी माँ के पास आया कि अब आपके बच्चे को हम नहीं रखेंगे, दूसरे बच्चों की सुरक्षा ज़रूरी है। पर संयोग ऐसा रहा कि जिस बच्चे को काटा था वो इनका परिचित था, उनके पेरेंट्स परिचित थे, तो उन्होंने ज़्यादा एक्शन लिया नहीं, छोड़ दिया इसकी माफ़ी मांगने पर। और प्रिंसिपल को भी बहुत रिक्वेस्ट की कि इस बार माफ़ कर दीजिए, अगली बार यदि ऐसा कुछ करेगा तो आप स्कूल से निकलवा दीजिएगा। अब इसकी माँ हमारे से मिलने के लिए आई कि ऐसा क्या करें कि काटना छोड़ देवे।
बटका बोड़ना छोड़ देवे, किस तरह से प्रेयर करें। हमने वही प्रश्न उससे पूछा, घर में कौन कौन है? बताया सास ससुर है, मेरी फैमिली है, देवर दोरानी, उनकी एक बेटी, ऐसा परिवार है। हमने पूछा सासू माँ से रिलेशन कैसे हैं? बोला बहुत अच्छे हैं, जैसे माँ से बढ़कर सासू माँ से रिलेशन मेरे अच्छे हैं। देवरानी से रिलेशन कैसा है? उसको देख के इरिटेशन होती है मुझको। ये फर्स्ट शब्द था उनका। हमने कहा जैसे वो जिस दिन बटका बुड़ा था स्कूल में, स्कूल से सीधे वो हमसे मिलने के लिए आई थी। हमने पूछा था कल तक में ऐसी कोई बात हुई थी क्या तुम्हारी दोरानी के साथ जिससे तुम इरिटेटेड थी? बोला हाँ, उसने नई ड्रेस लाई थी और तैयार होकर निकल गई बाहर, मुझे देखकर इरिटेशन हो रहा था। मैंने कहा वही इरिटेशन यहाँ तक गया और इसने क्लास में काटा है। आप देखिए, इसने क्लास ईर्ष्या द्वेष हुआ ना, वो नकारात्मक ऊर्जा गई, उसने काटा। बोले इसको मेरे बच्चे को पता नहीं है कि ये सब मेरे भीतर हो रहा है, वो तो चार साल का छोटा है। मैंने कहा ये ऊर्जा उस पर चली गई है, वो काम कर रही है, उसे पता है कि नहीं पता, नहीं फर्क पड़ता। हमने उससे पूछा इसके बाद, इसके पहले भी जितनी बार याद करो तुम्हारे बेटे ने बटका बोड़ा दुरानी के बच्चे को या किसी के बच्चे को, उस वक्त तुम्हारी मानसिक अवस्था कैसी थी? क्रोध, ईर्ष्या, द्वेष में तुम थी क्या? विद इन अ सेकेंड उसने उत्तर दिया कि यस, she agreed कि मेरे व्यवहार की वजह से बच्चे में ऐसा हो रहा है। तो अब क्या करना? हमने कहा तुम्हारे भीतर जो दुराने के प्रति नकारात्मकता है उसे तुम्हें हटाना होगा, तब ये बच्चा अपने आप ठीक होगा। दोहराने के लिए वही सेम चीज, I love you, I like you, I respect you, Narayan bless you. सात दिन के भीतर भीतर ये बच्चा नॉर्मल हो गया। यदि आपके साथ भी ऐसा कोई रिश्ता है जिसे देखकर आपको इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन होती है, ये ध्यान रखिए, आपको जब इरिटेशन फ्रस्ट्रेशन होती है, सामने वाले पर क्या असर होता है नहीं पता, लेकिन आपकी ऑरा तार तार होना शुरू हो जाती है। और उस अवस्था में जो चीज़ें आपके भाग्य में हैं उन चीज़ों को भी आप हासिल नहीं कर पाते। तो जिनके साथ आप रहते हैं, जो आपके साथ रहते हैं, सबसे पहले हमें उन पर काम करना होगा कि परिवार के किसी भी सदस्य के प्रति हमारे भीतर किसी भी तरह के नकारात्मक भाव हैं, उसे पहले हमें रिलीज करना होगा, क्योंकि वो निगेटिव एनर्जी ही हमें अपने जीवन में आगे बढ़ने नहीं देती। कि ऑरा कमज़ोर होती है, हम जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते हैं।
तो यदि पहले, सबसे पहले परिवार में कवर करना है अपने को, किसी से भी रिलेशन यदि ऐसे हैं तो सिर्फ सुबह एक मिनट आंख खुली तभी I love you, I like you, I respect you, Narayan bless you, सुख शांति समृद्धि, with love respect faith care. समझो उस पर असर कितना हुआ, इट्स ओके, पर जो आप बारंबार बोलते जा रहे हैं bless them with love respect faith care, सुख शांति समृद्धि, ये आपके जीवन में आती चली जाएगी। सुबह एक बार सात बार बोला, रात को सोते वक्त उनको मेंटल स्क्रीन पर देखा, उन्हें ये संदेश भेजा, I love you, I like you, I respect you. और जीवन में परिवर्तन देखिए कितना अधिक परिवर्तन आ जाता है।